कोटा के केशोराय पाटन में लाखों रुपए की सोने की चेन लौटाकर एक लड़की ने अपनी ईमानदारी की मिसाल कायम की, जिसके बाद उसे एक लाख रुपए का इनाम भी दिया गया। इसकी चर्चा जिले में काफी हो रही है। दरअसल कोटा के केशोराय पाटन में शादी के बैंक्वेट हॉल में राजेंद्र मीणा, जो कि पेशे से एक किसान है, उनकी सोने की चेन खो गई, जिसकी कीमत पांच लाख रुपए बताई गई। शादी में खाना खाने के दौरान इस युवती को सोने की वो चेन गिरी मिली, जिसके लिए किसान काफी परेशान था। युवती का नाम पूजा है। युवती को जैसे ही चेन के मालिक का पता चला तो घटना के अगले ही दिन पूजा ने राजेंद्र के घर जाकर उसकी चेन उसे वापस लौटा दी। पूजा के इस ईमानदारी पर राजेंद्र इस तरह कायल हुआ कि उसने युवती को एक लाख रुपए का चेक ईनाम के तौर पर दे दिया। हालांकि इस ईमानदारी के चर्चे पूरे जिले में हो रहे हैं। पूजा ने ईमानदारी की जो मिसाल पेश की है उसकी सभी प्रशंसा कर रहे हैं।